खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी। जी हाँ मित्रों, मिठाई बांटने का समय आ चुका है, लड्डू बांटने की कीजिए तैयारी। 14 सितंबर 2023 यानी कि भाद्रपद की अमावस्या से ही दो अद्भुत और दुर्लभ महासंयोग बन रहे हैं, जिससे पाँच राशियों की किस्मत एकदम से चमकने जा रही है। पाँच राशि वालों का भाग्य उदय होने जा रहा है, धन का आगमन बन रहा है और साथ ही उनको कर्ज से भी छुटकारा मिलेगा, वैवाहिक संबंधों में मधुरता बनेगी और विवाह का योग भी सुनिश्चित होगा। तो चलिए एक एक करते हुए जान लेते हैं आखिर भाद्रपद अमावस्या कब है, अमावस्या के दिन क्या ऐसे अपन उपाय करें जिससे आप अपनी मनोकामना पूर्ण कर सकते हैं और साथ ही भाद्रपद अमावस्या से ही कौन-कौन सी राशियों की किस्मत एकदम से चमकने जा रही है। तो चलिए एक एक करते हुए सभी महत्वपूर्ण जानकारी अपन इस वीडियो में जानने वाले हैं। ऐसे में वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिए और हाँ मित्रों, वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव लिखते हुए वीडियो को अपने मित्रों के साथ फेसबुक पर जरूर शेयर कर दीजिए ताकि काम की जानकारी का जो अपडेट है ना वो सभी लोगों को मिल सके। जी हाँ मित्रों, 14 सितंबर 2023 यानी कि गुरुवार के दिन भाद्रपद महीने की अमावस्या पड़ रही है और इस अमावस्या पर दुर्लभ संयोग भी बन रहा है जो कि पांच राशि वाले लोगों के लिए बहुत ही अच्छा और शुभ रहने वाला है। हिंदू धर्म के अनुसार भाद्रपद महीने की जो अमावस्या है ना वो अत्यंत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है और साथ ही इस साल भाद्रपद अमावस्या वाले दिन पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र का निर्माण हो रहा है, जिससे अमावस्या का जो महत्व है ना वो कई गुना बढ़ चुका है। तो अमावस्या के दिन इस महापूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में कुछ ऐसे विशेष उपाय है जिनको करके आप अपने जीवन में सोई हुई किस्मत को चमका सकते हैं, अपने भाग्य को जागृत भी कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले तो जान लेते हैं भाद्रपद अमावस्या के बाद सबसे पहली जो भाग्यशाली राशि बनेगी ना वो आती है वृषभ राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर ई उ ए ओ वा वी वु वे और वो से शुरू होता है, उनकी वृषभ राशि होती है। दोस्तों भाद्रपद अमावस्या वृषभ राशि वाले लोगों के जीवन में बहुत ही बड़े और महत्वपूर्ण बदलाव लेकर आएगी। आपके जो भी अधूरे काम बचे हुए थे वो अब पूर्ण होंगे। आर्थिक क्षेत्र में आपको लाभ मिलेगा और साथ ही अचानक से धन प्राप्ति का योग भी बन रहा है, जिससे वृषभ राशि वाले लोगों के लिए धन में बढ़ोतरी होगी। पैसों की इनकम के नए नए रास्ते खुलेंगे, समाज में आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी और इसके अलावा पूर्वजों के आशीर्वाद से व्यापार में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। भाद्रपद अमावस्या पर कुछ ऐसे विशेष उपाय है जिनको करके आप स्नान और दान के साथ ही पुण्य का भी विशेष महाफल पा सकते हैं, काल सर्प दोष से भी छुटकारा पा सकते हैं और विवाह का योग नहीं बन रहा है ना तो वो भी उपाय मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा जिनको करके भाद्रपद अमावस्या पर आप अपने शीघ्र विवाह का योग भी बना सकते हैं। इस अमावस्या के बाद वृषभ राशि वाले चाहे स्वयं का व्यापार करते हो या पार्टनरशिप में कोई भी कामकाज करते हैं, उनको व्यापार में प्रॉफिट बढ़ेगा और साथ ही आप अपने व्यापार का विस्तार भी कर पाएंगे। अचानक धन प्राप्त होने से आपको कर्ज से छुटकारा मिलेगा और धन की काफी अच्छी बचत भी कर पाएंगे। और साथ ही आप दोस्तों कोई भी बड़ी और अचल संपत्ति भी खरीद सकते हैं, जिससे आपको आने वाले समय में लाभ मिलता रहेगा। आपकी इनकम में तो बढ़ोतरी होगी ही, साथ ही पुराने समय में अगर आपने कोई भी इन्वेस्टमेंट करके छोड़ा हुआ था ना, तो उसका फल भी अब आपको अमावस्या के बाद मिलेगा। जो व्यक्ति नौकरी करते हैं, जॉब वगैरह करते हैं, उनको नौकरी में प्रमोशन होगा, तरक्की होगी, कोई भी अच्छा और बड़ा पद आपको मिल सकता है। समय पूरी तरीके से आपके फेवर में ही चल रहा है। और जो व्यक्ति कई दिनों से किसी अच्छी नौकरी की तलाश कर रहे थे ना, उनकी यह तलाश भी पूर्ण होगी। और मित्रों, सितंबर अंत में या अक्टूबर फर्स्ट में आपको मनपसंद मन चाही जगह पर नौकरी मिल सकती है, जिससे आपके अंदर संतुष्टि का भाव भी बढ़ेगा। चलिए जान लेते हैं अगली यानी कि दूसरी जो भाग्यशाली राशि बन रही है उसके बारे में। उससे पहले आपको एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहूंगा कि जिंदगी में आप कई ऐसे लोगों से मिले होंगे जो कि बहुत ही ज्यादा मेहनत करते हैं, तो वहीं कुछ लोग आपको ऐसे भी मिले होंगे जो बहुत कम मेहनत करने के बावजूद भी बहुत ही आगे तक पहुंच जाते हैं। वहीं जिंदगी में आप कुछ ऐसे लोगों से भी मिले होंगे जो पूरी उम्र भर मेहनत करते ही रहते हैं, लेकिन आखिर वो हासिल नहीं कर पाते जिनके वो हकदार होते हैं, यानी कि जीवन उनका गरीबी में ही निकल जाता। मित्रों, ये ग्रहों का खेल नहीं तो और क्या है। और इसी के समाधान के लिए हमारे गुरुजी आप तक लेकर आए हैं आपके अपने जीवन के बारे में व्यक्तिगत यानी कि पर्सनलाइज्ड कुंडली, जिससे आप घर बैठे यह पता लगा सकेंगे कि आपके नौ ग्रह आपके बारे में क्या कहना चाहते हैं। क्या आपकी कुंडली यानी कि किस्मत में कोई दोष तो नहीं, कोई ग्रह आपके लिए कमजोर तो नहीं, उसको मजबूत करने का उपाय क्या है, अगर दोष है तो वो क्या है और उसका समाधान क्या है, आपका भाग्य उदय कब होगा, जीवन में अच्छे दिन कब आएंगे, नौकरी या व्यापार किसमें आपको ज्यादा तरक्की हासिल होगी, उसके बारे में कंप्लीट जानकारी हम आपको कुंडली रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं, जिसको अभी जो आप ये स्क्रीन पर नंबर देख पा रहे हैं ना, उस पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं। और मात्र दो सौ इक्यावन रुपए की छोटी सी नामात्र की फीस में आप अपनी संपूर्ण जीवन की महाजन्म कुंडली के बारे में जान सकते हैं। और हाँ मित्रों, कुंडली बनवाना या गुरुजी को कुंडली दिखाना फ्री नहीं होता है और फ्री में थोड़ा बहुत ऐसे कुछ भी नहीं बताया जाता। ऐसे में आप फालतू कॉल या मैसेज करके अपना स्वयं का और गुरुजी का दोनों का समय खराब मत कीजिए। अगर आपकी कोई भी समस्या है जिसका आप समाधान चाहते हैं, जिससे कि व्यापार में आपको लगातार नुकसान हो रहा है, घर में धन की कमी बनी रहती है, या आपके ऊपर कर्ज हो चुका है जिसको आप चुका नहीं पा रहे हैं, आपका विवाह का योग नहीं बन रहा है, बहुत जगहों पर आप रिश्ता देख देख कर आखिर थक चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, लेकिन कहीं पर भी कोई भी रिश्ता फाइनल नहीं हो पाता या रिश्ता होकर बार बार टूट जाता है, पति पत्नी के बीच आपस में बनती नहीं है, घर परिवार में लगातार लड़ाई झगड़ा बना रहता है, या पति पत्नी के बीच कोई तीसरा आ चुका है जिससे आप छुटकारा पाना चाहते हैं, बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता, बच्चे लगातार सरकारी नौकरी या किसी अच्छी नौकरी की तलाश कर रहे हैं लेकिन उनको सफलता नहीं मिल पा रही है, या लड़का लड़की का संबंध होने जा रहा है, विवाह होने जा रहा है और उससे पहले आप दोनों का कुंडली मिलान करवाना चाहते हैं, गुण मिलान करवाना चाहते हैं, अगर कुछ भी समस्या है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं। और मात्र दो सौ इक्यावन रुपए की छोटी सी नामात्र की फीस में आप अपनी संपूर्ण जीवन की महाजन्म कुंडली के बारे में जान सकते हैं।
चलिए बात कर लेते हैं मित्रों, भाद्रपद अमावस्या के बाद अगली यानी कि दूसरी जो भाग्यशाली राशि बन रही है ना, वो आती है तुला राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर रा, री, रू, रे, रो, ता, ती, तू और ते से शुरू होता है, उनकी तुला राशि होती है। तुला राशि वाले लोगों के लिए यह जो भाद्रपद अमावस्या है ना, यह बहुत ही अच्छी और शुभ फलदायी रहेगी। इस दौरान कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी और साथ ही जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे हैं ना, उनको भी लाभ प्राप्त होगा। शिक्षा के लिए भी यह समय बहुत ही अच्छा और उत्तम माना जा रहा है। और तुला राशि वालों को साल 2023 में आकस्मिक रूप से यानी कि अचानक से धन प्राप्ति भी हो सकती है और उसके अलावा नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं। पद के साथ आपका पैसा भी बढ़ेगा। कानूनी मामले अगर कोई चल रहे हैं तो उसमें राहत मिलेगी। शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा मुकाम हासिल करेंगे। आपको सलाह दी जाती है कि भाद्रपद अमावस्या के दिन तुला राशि वाले पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक लगाएँ। यह उपाय आपके परिवार में धन की कभी भी कमी नहीं होने देगा। साक्षात माता लक्ष्मी जी आपके ऊपर विशेष रूप से मेहरबान होगी। चलिए जान लेते हैं अगली यानी कि तीसरे नंबर की जो भाग्यशाली राशि बनेगी ना, वो आती है वृश्चिक राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर तो, ना, नी, नु, ने, नो, या, ये और यू से शुरू होता है, उनकी वृश्चिक राशि होती है। वृश्चिक राशि वाले लोगों को भी भाद्रपद अमावस्या पर दुर्लभ और महाशुभ संयोग का बनना आपके लिए बहुत ही अच्छा और लाभ दिलाएगा। मेहनत का उचित परिणाम देखने को मिलेगा। करियर में तरक्की के अवसर प्राप्त होंगे। मन चाहे नौकरी की तलाश भी पूर्ण होगी। जो प्रोफेशनल या पेशेवर व्यक्ति है ना, उनको काम में धन के स्रोत बढ़ेंगे। व्यापार में मुनाफा होगा। और किसी कार्य से संबंधित कोई भी परेशानियाँ चल रही थी ना तो वो इस दौरान दूर होगी। इनकम के नए नए स्रोत विकसित होंगे। भाग्य पूरी तरीके से आपके फेवर में यानी कि प्रबलता के साथ बन रहा है। और वहीं अगली और अंतिम जो भाग्यशाली राशि बनेगी ना, वो आती है कन्या राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर तो, ना, नी, नु, ने, नो, या, ये और यू से शुरू होता है, उनकी कन्या राशि होती है। दोस्तों, कन्या राशि वाले लोगों के जीवन में भाद्रपद अमावस्या से ही परिवार में खुशियों का माहौल बनेगा। घर के लोगों का सपोर्ट होगा, आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। कार्यस्थल पर लोग आपके काम की सराहना करेंगे और इससे आपको एक नई और बड़ी ज़िम्मेदारी भी मिल सकती है, जो कि आपको धन का लाभ दिलाएगी। और साथ ही जो बिज़नेस करते हैं, यानी कि व्यापार करते हैं, उन लोगों को लंबे समय तक कोई भी ऐसी डील होगी जिससे आपको फ़ायदा मिलता ही रहेगा। और इन्वेस्टमेंट में भी आपको दोस्तों शानदार उपलब्धि बनेगी। आपको अपनी मेहनत का भरपूर फल मिलेगा। व्यापार के क्षेत्र में आर्थिक समस्याएँ अब दूर होगी और आपका आत्मविश्वास धीरे धीरे अब बढ़कर सातवें आसमान पर पहुँचने लगेगा। चलिए अब जान लेते हैं भाद्रपद अमावस्या पर कुछ ऐसे विशेष और अद्भुत महा उपाय है जिनको करके आप अपने जीवन में कई बड़ी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शेयर ज़रूर करें ताकि काम की जानकारी का जो अपडेट है ना वो सभी लोगों को मिल सके। तो चलिए, सबसे पहला उपाय है काल सर्प दोष से मुक्ति पाने का। दोस्तों, काल सर्प दोष से छुटकारा पाने के लिए भाद्रपद अमावस्या के दिन चांदी के नाग नागिन का जोड़ा बनाकर उनकी पूजा करें और पूजा के बाद इसे किसी भी पवित्र नदी में बहा दें। दोस्तों, बहता हुआ जल ही होना चाहिए। उस जल में आपको चांदी के नाग नागिन की पूजा करने के बाद उसको बहा दें।
इससे अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में काल सर्प दोष है या विवाह में कोई भी अड़चन आ रही है, बाधा आ रही है ना, तो वह धीरे धीरे दूर होगी और आपका शीघ्र विवाह का उपाय बनेगा। पितृदोष से छुटकारा पाने के लिए भाद्रपद अमावस्या वाले दिन विधि पूर्वक श्राद्ध और तर्पण करें। ऐसा करने से पितृदोष से भी मुक्ति मिलती है। जीवन में सुख और समृद्धि में बढ़ोतरी होती है और माता लक्ष्मी जी की विशेष रूप से कृपा और अनुकंपा भी बनती है। अगला उपाय है शनि दोष से छुटकारा पाने के लिए यानी कि मुक्ति पाने के लिए भाद्रपद अमावस्या वाले दिन काले वस्त्र, काला छाता, काले जूते, काला कंबल इत्यादि का दान करना भी शुभ माना जाता है। और उसके अलावा काली चींटियों को आटा और शक्कर दोनों मिलाकर जरूर खिलाएं। शनि दोष से आपको छुटकारा मिलेगा और भगवान शनिदेव की कृपा बरसने लगेगी। उसके अलावा भाद्रपद अमावस्या के दिन आप एक कुश एकत्र करें और धार्मिक कार्यों में इसका इस्तेमाल साल भर तक करने दें। ऐसा करने से महिलाओं को अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद मिलता है, संतान सुख की प्राप्ति होती है और साथ ही आपके जो पूर्वजन है ना, उनका भी आपको आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो चलिए मित्रों, इसी के साथ फिलहाल के लिए इस वीडियो को यहीं पर देते हैं विराम। फिर से होंगे हाजिर एक और नई और काम की जानकारी के साथ। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, जय श्री कृष्णा, जय श्री शनैश्चराय नमः।